Welcome to my channel. आज का जो टॉपिक है वो गैसेस स्टेट का ही टॉपिक है। पिछले वीडियो में हमने कॉलिजन नंबर और कॉलिजन डायमीटर के बारे में पढ़ा था। आज हम लोग फ्रीक्वेंसी के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। यहाँ पे Collison frequency का थोड़ा सा डेफिनेशन लिखा गया है। तो it is the number of molecular collision occurring per unit time per unit volume of the gas. बहुत ही सिंपल है। क्या है collision frequency? Number of molecular collision, यानी कि कितना नंबर ऑफ मॉलिक्यूलर कॉलिजन हो रहा है पर यूनिट टाइम में और per unit volume of the gas, यानी कि किसी भी गैस का जो पर यूनिट वॉल्यूम है उसमें नंबर ऑफ मॉलिक्यूलर कॉलिजन कितना बार हो रहा है पर यूनिट टाइम के रिस्पेक्ट में, तो इसे ही हम लोग Collison frequency कहेंगे। नेक्स्ट क्या कह रहा है, total number of molecules colliding per unit volume per unit time is obtained by multiplying collision number by number density rho, यानी कि टोटल नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स जो कोलाइड कर रहा है पर यूनिट वॉल्यूम में with respect to per unit time, वो कैसे निकालेंगे, तो वो निकलेगा कॉलिजन नंबर में जब हम लोग डेंसिटी से मल्टीप्लाई कर देंगे। यहाँ पे लिखा गया है by multiplying collision number by number density rho. पिछले वीडियो में हमने कॉलिजन नंबर के बारे में पढ़ा था। तो कॉलिजन नंबर क्या होता है, तो कॉलिजन नंबर होता है root under two pi sigma square C bar rho square. यहाँ पे जो है तो स्क्वायर नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे total number of colliding molecules निकाला गया है, तो सिर्फ कॉलिजन नंबर क्या होता है, बस रो तक होता है। तो जब हम लोग total number of colliding molecules निकाल लेंगे, फ्रीक्वेंसी निकालना आसान हो जाएगा। तो हम लोग देखते हैं कैसे Collison frequency निकलता है। तो यहाँ पे है since each collision involve two molecules of the same types, यानी कि कह रहा है कि कॉलिजन में जो है दो मॉलिक्यूल इन्वॉल्व होता है, लेकिन यहाँ पे जो केस है वो सेम टाइप का मॉलिक्यूल के बारे में बात हो रहा है। Therefore number of collision that is collision frequency is given by one half of the total number of colliding molecule. यानी कि कह रहा है कि अगर सेम टाइप का मॉलिक्यूल अगर कोलाइड करे तो जो उनके केस में होगा Collison frequency वो होगा one by two into root under two pi sigma square C bar rho square. तो यहाँ पे जेड वन वन यानी कि जो दो मॉलिक्यूल है वो सेम है, तो इसलिए जब हम लोग वन बाई टू से गुना करते हैं तो क्या होता है, root under two into root under two क्या होता है, जैसा कि आपको पता है root two into root two is equal to two होता है। तो जब हम लोग टू को root two into root two लिखेंगे तो एक रूट टू से एक रूट टू कट जाएगा, तो नीचे एक रूट टू बच जाएगा। तो इसी चीज़ को सिंप्लीफाई करके यहाँ पे लिखा गया है Z one one is equal to one by root two pi sigma square C bar rho square. इसे इक्वेशन नंबर टू कंसीडर किया गया है। Thus collision frequency for different type of molecule, यानी कि जेड वन टू, यहाँ पे दो टाइप का मॉलिक्यूल्स है, type one and type two. तो जब हम लोग जेड वन टू का वैल्यू निकालेंगे तो सिमिलरली जैसे जेड वन वन का था उसी तरीके से होगा, बट डेंसिटी में फ़र्क आ जाएगा, इसलिए rho one and rho two यहाँ पे डिनोट होगा। तो उसी चीज़ को यहाँ पे लिखा गया है Z one two is equal to one by root two pi sigma square C bar rho one and rho two. इसे इक्वेशन नंबर थ्री कंसिडर किया गया है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे लिखा गया है रो वन क्या है हमारे पास, density of molecules type one है एंड रो टू जो है वो टाइप टू का डेंसिटी है। तो Collison frequency जो है बहुत ही आसान है। Collison frequency अगर आप शॉर्ट में जानना चाहें तो यही है कि जब आप total number of colliding molecules निकाल लेते हैं तो total number of colliding molecules कैसे निकलेगा, तो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स यानी कि कॉलिजन नंबर में जब हम लोग गुना कर देंगे डेंसिटी से तो total number of colliding molecules निकल जाएगा, जैसा कि आप यहाँ पे देखे थे। तो जब total number of colliding molecules निकलेगा तो दो टाइप का कॉलिजन होगा, एक तो सेम टाइप के मॉलिक्यूल में कॉलिजन होगा और दूसरा जो केस अराइज होगा वो अलग टाइप के मॉलिक्यूल्स में अगर कोलिजन होगा तब क्या होगा। तो सेम टाइप में जो होगा वो रो स्क्वायर हो जाएगा और अलग टाइप का होगा तो rho one and rho two. अगर ए बी से डिनोट कर रहे हैं मॉलिक्यूल को तो rho A and rho B हो जाएगा। तो आज का जो टॉपिक है वो यहीं पे ख़त्म होता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.